नमस्कार, स्वागत है आप देख रहे हैं Manchaha News और मैं आपके साथ अंकित सिंह चौहान। भारत और न्यूजीलैंड के बीच खेले गए तीन मैचों की वनडे सीरीज में न्यूजीलैंड ने क्लीन स्वीप किया। इसके बाद अब भारत का रुख टेस्ट मैच की ओर बढ़ गया है। और आइए हम आपको बताते हैं कि टेस्ट मैच में लगातार जो ऋषभ पंत को बेंच स्ट्रेंथ बनाकर रखा गया था, क्या टेस्ट मैच में विराट कोहली खेमा ऋषभ पंत को टीम में खिलाना चाहेगी या फिर ऐसे कौन-कौन से प्लेयर हैं जिनको टेस्ट मैच में मौका दिया गया है। वहीं अगर बात करेंगे केएल राहुल की इतनी अच्छी फॉर्म में चलने के बाद उन्हें टेस्ट में मौका नहीं दिया गया, तो आखिर क्यों नहीं दिया गया, इन सब सारी चीज़ों पे बात करेंगे। लेकिन उससे पहले आप हमारे चैनल में अगर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे साथ इसी प्रकार की और भी खबरों के लिए अपने बेल आइकन को दबा लीजिए। तो आइए बढ़ते हैं खबरों की ओर। भारत और न्यूजीलैंड के बीच 21 फरवरी से दो मैचों की टेस्ट सीरीज खेली जानी है। इस सीरीज के लिए टीम इंडिया ने 16 सदस्यीय टीम की घोषणा भी कर दी है, जिसमें शुभमन गिल और नवदीप सैनी को टेस्ट टीम में जगह दी गई है, जबकि ईशांत शर्मा की उपलब्धता उनकी फिटनेस पर निर्भर करेगी। वहीं अगर बात करेंगे रोहित शर्मा की, तो रोहित शर्मा चोट के चलते वन टेस्ट सीरीज का भी हिस्सा नहीं होंगे। इसके अलावा Test Team में पृथ्वी शॉ की वापसी भी हुई है। वहीं पहला टेस्ट मैच 21 फरवरी से वेलिंगटन के बेसिन रिजर्व मैदान पर खेला जाना है। तो इसके लेकर भारत की क्या-क्या तैयारियां हैं, भारत किन प्लेयरों को टीम में मौका देगी और भारत के उन बेंच स्ट्रेंथ यानी कि ऋषभ पंत के लिए सबसे बड़ा सवाल है कि ऋषभ पंत कब से टीम इंडिया में वापसी करेंगे। बताते चले कि इसके अलावा Test Team में सबसे ज़्यादा बदलाव देखने को नहीं मिले हैं। इसके अलावा मयंक अग्रवाल को तीन मैचों की वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट के लिए रोहित शर्मा की जगह टीम इंडिया में जगह मिली थी, लेकिन वो पूरी तरह से फ्लॉप रहे। वहीं रोहित शर्मा टी ट्वेंटी सीरीज के दौरान चोटिल हो गए थे और उनकी एमआरआई रिपोर्ट आने के बाद वो वनडे और टेस्ट सीरीज दोनों से ही बाहर हो गए हैं। तो चलिए आपको फटाफट बता देते हैं कि जो टेस्ट मैचों की टीम की घोषणा हुई है उसमें जो सबसे ज़्यादा समीकरण बन के आ रहा है केएल राहुल के बाहर होने के बाद, तो कौन से ऐसे बैट्समैन रहेंगे जो केएल राहुल के जगह पर विकेट कीपिंग करेंगे, क्योंकि रिद्धिमान शाह भी टीम में आ गए हैं और ऋषभ पंत भी टीम में आ गए हैं। यानी कि दो ऐसे बल्लेबाज जो भारतीय टीम के लिए काफ़ी उम्मीद रखते हैं, वो भी अपने लिए भी उम्मीद रखते हैं, क्योंकि लगातार ऋषभ पंत को टीम से बाहर रखा गया ऑस्ट्रेलिया में चोटिल होने के बाद से। तो आइए हम बताते हैं कि टीम इंडिया के कैप्टन यानी और विराट कोहली और कोचेज ने क्या-क्या फैसला लिया है ऋषभ पंत टेस्ट को लेकर। दो मैचों के लिए जो भारतीय टीम का ऐलान किया गया है उसमें विराट कोहली कैप्टन है, मयंक अग्रवाल, पृथ्वी शॉ, शुभमन गिल, चेतेश्वर पुजारा, अजिंक्य रहाणे, हनुमान विहारी, रिद्धिमान शाह और रिजर्व विकेट कीपर के तौर पर ऋषभ पंत को भी रखा गया है। वहीं अगर गेंदबाजी का देखें खेमा तो आर अश्विन, रविंद्र जडेजा, जसप्रीत बुमराह, उमेश यादव, मोहम्मद शमी, नवदीप सैनी और ईशांत शर्मा। यानी कि ईशांत शर्मा का जो है फिटनेस क्लियरेंस मिलने के बाद ही वो टीम का हिस्सा बन पाएंगे।
वहीं अगर भारतीय टीम की बात करें तो दूसरा टेस्ट जो होना है वो 29 फरवरी से 4 मार्च के बीच कस्टस के हेगले मैदान में खेला जाएगा। भारत ने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल सीरीज़ पाँच जीरो से क्लीन स्वीप की और इसके बाद फिर जो पाँच फरवरी से तीन मैचों की वनडे सीरीज़ खेली गई उसमें से भारत ने तीनों के तीनों मैच गंवा दिए। यानी कि अब भारत का जो नज़र है वो टेस्ट मैच में एक बार फिर से वापसी करने के को लेकर होगी और वहीं बेहतरीन प्रदर्शन करके खुद को साबित करने पे होगी, क्योंकि लगातार जो बाहरी देशों में जाकर भारतीय टीम बिल्कुल फ्लॉप हो जाती है वो कहानियाँ कहीं ना कहीं लगातार भारतीय टीम दोहरा रही है। वहीं अगर बात करेंगे भारतीय टीम में के राहुल के बाहर हो जाने की, तो इतने अच्छे फॉर्म में होने के बाद भी के राहुल को टीम में क्यों नहीं रखा गया, ये भी बड़ा सवाल है। लेकिन सेलेक्टर क्या चाहते हैं, किस प्रकार उन्हें टीम से बाहर किया है और फिर एक बार फिर निगाहें ऋषभ पंत के ऊपर होगी, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया के साथ जो मैच हुआ था वहाँ एक भी उसके बाद से एक भी मैच नहीं खेला, यानी कि फिटनेस सही होने के बावजूद भी ऋषभ पंत को टीम में शामिल नहीं किया गया है। लेकिन अब टेस्ट मैच में एक बार फिर से नज़रें ऋषभ पंत के ऊपर होगी और साथ ही टीम सिलेक्टर और टीम के प्लेयरों के ऊपर होगी कि वो फिर से वापसी करते हुए टेस्ट में किस प्रकार से खेलते हैं। इसी प्रकार की और भी खबरों से बने रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे साथ बने रहिए। नमस्कार।